रविंद्र जी फिल्मी जोहर में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके फिल्म की मुरत की गई है फिल्म का नाम है अमर प्रेम एक अधोनिक प्रेम का था तो आज जो आपने मुरत की है फिल्म के विशे में बताईए जी ये फिल्म जो है बहुत ही अच्छी है फिल् कौन कौन से लोग आये हुए थें और मुरत में क्या कुछ किया गया खास Qui हो आये हूए हैं कुछ आठीष्ट तो नहीं आपए हैं कुछ होजा से और मूखे अतिति के रूप में हमारे इस मिश्रा सर है अब फिल्म के बारे में बताईए कि फिल्म की कहानी क्या कुछ है और फिल्म में क्या कुछ आप दर्शकों के लिए लेकर आ रहे हैं फिल्म में जो है बहुत ही नई कहानी है और नई पिरी के लिए बहुत ही अच्छी संदेश है फिल्म में और संदेश यह है कि माता पिता बाल बच्चे को बहुत ही अपने सपने लेकर उनको पालते पोस्ते हैं और क्या होता है कल होकर की मतलब अपने बाब मा का इजद बीना किये बीना पड़वा के कुछ भी कर जाते हैं तो इसी कहानी के उपर जो है इसी थीम को लेकर हम लोग य इस फिल्म में आप एज एन म्यूजिक डिरेक्टर काम कर रहे हैं, तो बताईए कि गीत संगीत को लेकर क्या कुछ आप नया दर्शकों के लिए लेकर आ रहे हैं। जी तो क्या है मतलब गीत जो है काफी अच्छा संगीत से सजाया गया इस फिल्म को और बहुत सारे गयाकों से हम इकाने गवार है इस फिल्म के और बहुत ही अच्छी म्यूजिक है और साथ में दर्शकों को नया चीज सुनने को मिले गए। क्या थे फिल्म की टीम के बारे में बताई कि इस इस पिल्म के टीम में जैसे मुझिकıldıरक्टर के रूप में मैं रबी अबिंदर संग में और देऊक्टर हो गए बिकी सिंग आदित्य कर रहा है और निरमाता में पपू किसंगी तो इस सारे टीम हमारे जो है वो फिल्म कर रहे है इस फिल्म को कलाकारों के बारे में बताइए कि कौन-कौनसे कलाकारों को लेकर कर आ अप दर्शकों के लिए आ रहे हैं इस फिल्म में जो कलकार हो गया जैसे की आपको गोपाल और संजी मिस्रा जी है में लीड में धजन्जय धरकन जी है और संजय वर्मा जी है साथ में और और भी कलाकार है मुखे रूप से जो आपको इस फिल्म के जो मुखे है वो विजजेत तिरपाथी जी है क्या कुछ दर्शकों से उम्मीद करते हैं कि अभी देखा जा रहा है कि भोजपूरी का जो अस्तर हो काफी गिरता जा रहा है लोगों को मानसिकता जो है अलग भावना बनी हुई है तो आप क्या उम्मीद रखते हैं दर्शकों से और क्या अपील करना चाहते हैं देखे दर्शकों से हम यही बात कहेंगे कि ये फिल्म एक नई कहानिया और नई सोच से बन रही है जैसे कि आपने फिल्म का नाम सुना अमर प्रेम एक आधुनिक प्रेम कथा है तो इसी साब से आप समझ जाए कि एक नहीं पिरी का जो अभी चल ला है प्यार मोहबबत गारजियन के बारे में नासोते हुए कुछ भी कर जाते हैं तो उन गलत कदम उठा लेते हैं तो इसी के ऊपर यह हमारी फिल्म बन रही है उस पर संदेश हम पब्लिक को दिखाना चाह रहा है कि बच्चे को ऐसा नहीं करना चाहिए कि मतलब कि गारजियन क प्यारा गारजियन के इजद के साथ कुछ भी कर देए उनके इजद को ख्याल में रखके ही कोई काम करना चाहिए शुटिंग आप लोग कहा खां करने वाले हैं शुटिंग जो इस फिल्म की जो है हम सीता मड़ी करने वाले हैं इसके बाद नेपाल में पुछ शूट अपना पूरा परिच्छे दे दीजे जी मैं म्यूजिक डाइरेक्टर अभींदर सिंग अमर्प्रेम की जो पूरी टीम है वो सब हम लोग मिलके कर रहे हैं